हालो क्लास हम लोग आज देखेंगे की अप्लिकेशन और इंड़क्टिव इपाया है या आपप्लिकेशं उपसे आपको इन। और दिये जाएंगे तो एफिसलों के देखे वसे इंड़ेक्टिव 550 लॉकलळीजीं शिक्मा electron in only sigma bond carbon containing compound from less electronegative item to more electronegative item is called inductive effect और हम्में दो टाइप के बारे में discussion किया था minus i effect and plus i effect minus i effect को हमने खाँ था electron withdrawing inductive effect मतलब delocalization of electron away from the carbon atom carbon atom से दूर electron का delocalization होगा तो हमको एक बात पता होना चाहिए inductive effect किस बात पर डिपेंड करेगा किस सेक्टर पर करेगा तो हम दोग देखते हैं inductive effect inductive effect कि अगर हम बात करेंगे तो कह सकते हैं कि inductive effect directly proportional to electronegativity जितना ज्यादा electronegativity होगी जितना ज्यादा electron को attract करने की ability होगी उतना ज्यादा आपका क्या होने वाला है inductive effect होने वाला है तो inductive effect से कैसे question आते हैं किस पर करेगा माने साइफिक्ट में हमने आपको एक छोटा सा ट्रीक बताया था अमन नेता साइना को हल्की इसमेल कराई तो आप देख लीजिए अमन नेता साइना को हल्की अल्कोहल पर करें इसमें आपका अमाने था न थीर घे यह फिर आपका नेता में नाइट्रो था 15이고 फिर आपका साइनाईट था इसो साइनाइट था कि 살की में आपके हाईलोजन थे फ्लोरीन था क्लोरीन था ब्रोमीन था और अर्डिन था एलकोहल में अमन नेता साइना को यहां से कारभौक्सली केसीड होगा सबस्ते पहले बेटा C1O-H फिर हलकी में फ्लूरीन, प्लूरीन, ब्रॉमीन, आइडीन इसमेल कराई में आपका आगे हो जाएगा इसमेल कराई में अगर देखेंगे इसमेल में आपका अरोमैटिक कमपाउंड हो जाएगा बेंजीन और अगर हम लोग कमपेयर करेंगे तो एलकाइन में सबसे ज़्यादा होगा, वह अलग बात है, उसको अभी हम देखते हैं तो अगर हम माइनस आई से अप्लिकेशन फाइंड करते हैं तो हमको क्या पता लगाना जैसे अगर आपके सामने मैं कोश्चन रखता हूँ आपके सामने हैं आपका CS3, COOH आपके पास एक कमपाउंड है, यह एक कमपाउंड है आपका CS3, CS2H अगर आपके पास एक और मॉलेक्यूल है जिसको कहते हैं आपका CS3, CN फोर्थ आपके पास एक मॉलेक्यूल और रख दिया हमने CS3, CS2, F अगर आप से पूछा जाएं इसमें से सबसे ज़्यादा ACIDIC कौन है या ACIDITY के ORDER को आपको क्या करना है, अरेंज करना है तो यह थोड़ा सा हमारे लिए difficult हो जाएगा कैसे difficult हो जाएगा भाई, कार्वाकलिक एसिट को देखेंगे तो हम लोग कहेंगे कार्वाकलिक एसिट जो है, वो ACIDITY ज्यादा सो करेगा अगर हमारे पास एलकोहल एक और मैं कंपाउंड लेता हूं, इसकी जगह पर लेता हूं सब्सक्राइब करने आना चाहिए, माइनस ऐएफेक्ट इस डारेक्ली प्रपोर्शनल टू ACIDITY, ACIDITY एया ACIDITY करेक्टर, ACIDITY करेक्टर क्या होता है, electron withdrawing nature, electron withdrawing nature, अगर आपका electron withdraw करता है, electron क्या करता है, आपका withdraw हो, release हो, electron withdraw हो, electron release हो, इस बात किस पर डिपेंड करेगा, माइनस ऐएफेक्ट पर डिपेंड करेगा, electron negativity पर डिपेंड करेगा, अगर आप से पूछा जा कि, how to arrange the acidic order, तो आपको एक छोटा सा बात पता होना चाहिए, माइनस ऐएफेक्ट इस डिरेक्ली पर डिपनल्ट्व एकसर कि, वो एकर लिपेंड करेग्म है और इन्वर्स ली परपोरशनल टू बेसिक करेक्टर अगर आपको एकसरिक करेग्ट फाइंड करना है, तो आपको इस पूरे में देखना है किसका सबसे ज़्यादा माइनस आई एफेक्ट है तो आप देख लीजिए सबसे ज़्यादा इस फॉर्मूले में आपका नाइट्रो यह नाइट्रो का सबसे ज़्यादा है उसके बाद किसका आ रहा है देख लीजिए आप इसके बाद आपको मिलना है यहाँ पे अमन नेता साइना को हलकी इलकोहल, हलकी फिर इलकोहल है यहां पे हलकी इलकोहल यह आपको इलकोहल List A है न तो आपको देख लीज़ीं यह 3 मिले गा सबसे नाइट्रो यह मिलेगा फर्स ł सबसे ज्यादा है आपको इसी नीचर की बात करें गूं外 hem फिर आपको इसमें कॉण फिट कर रहा है आपका 12 फिर अगर आप देखेंगे या सेकेंड होने वाला है इस तरह से हम कभी बी की सिर्ड को पता लगाने के लिए एक हमारे ourगकोंच मानेस्ट्ब्राइक मधन का होने से क्या कर सकते हैं find out कर सकते हैं बहुत सिंपल हम सब्सक्राइब को find out करा जा सकता है अब देख लीजिए और अगर आपके पास दो compound है इस तरह से एक है आपका CH3 CH2 CL और यह आपके पास है एक CH3 CL तो इस तरह से हम इन दोनों में कैसे find करेंगे कि कौन ज्यादा से लिखें कौन कम सब्सक्राइब इसके लिए भी हम लोग देखते हैं कहानी यह देख लीजिए कार्बन है यह हाइट्रोसन और यह हां लगा आपका CH3 इस तरह से इसकी बात करते हैं इसकी बात देख लेते हैं यह यह जो hydrogen है यह जो hydrogen है और प्लस यह जो carbon इससे अटेच यह carbon is s3 इससे अटेच यह आपका chlorine लगा है तो simple सी बात क्या है आपका electron withdraw करेगा electro negative atom इसके electron को अपनी तरफ attract करेगा यह electro negative atom यह भी attract करेगा तो दोनों electro negative atom same है दोनों को attraction same होना चाहिए दोनों की facility same होनी चाहिए बड़ ऐसा नहीं है ऐसा क्यों नहीं कि अगर हम इस में देखते हैं इस compound में देखते हैं तो carbon और chlorine के बाद carbon और hydrogen है जो आपको पता है कि carbon और hydrogen के बीच में इंडेक्टी effect की value होती है जीरो यहां कोई भी attraction नहीं होता है इंडेक्टी benefit कहां होगा carbon और chlorine के बीच में यहां पर अगर हम यहां बात करेंगे यहां पर carbon chlorine अगर आप ऐसे इमेजिन करिए कि अगर इस carbon ने इस chlorineए क्लोरीन से इस कार्बन के लेक्ट्रॉन को सिफ्ट किया इस पापको पता होना चाहिए कि इस पर इलक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़े इस पर निगटीब छार जाएगा पॉझिटिव और इस पॉझिटिबि Irift में यह वाला जो कार्भान को इसको देगा इसको समझेज़ है ने यह समझित कार्भन को अपनी तरफ अट्रेक्ट किया तो इस पर पार्सियल नेगेटिव चार जाएगा इस तरह से और इस पर पार्सियल कैसा चार जाएगा पॉजिटिव आएगा और यह positive charge इस carbon को अपनी तरफ लेगा इस carbon की लेkerष और इस पर कैसा चाह जाएगा फिर से negative और इस कैसा जाएगा तो एल्टिमेटली यह negative charge कहां से होने वाला है यहां से होने वाला है तो आपको देखने में लगका है कि इस इस तरह से इस पर पॉजिटिव चाहर जाएगा इस वज़े से आपका इंडक्टिव इसमें क्या हो जाएगी और इस तरह से अगर हम लोग देखेंगे तो से पर जो जैदा कम और हमारे पर मेथेड जिसमें हम पता लगा सकते हैं मैने साइवस Чा करशनल टूंट एस डडी अंड शुली प्रपॉशनल तो नमबर आफ कार्बन नमबर आफ कार्बन इन चेन नमबर आफ कार्बन इन चेन इस बहुत इंपोर्टन इंपोर्टन बाते आपको मैं बता रहा हूँ इनवर्सली प्रपोर्शनल टू नमबर आफ कार्बन इन चेन अगर चेन में कार्बन नमबर ज्यादा है तो एसेडिक कम होगी अगर chain में carbon number कम है तो acidity ज्यादा होगी acidity character ज्यादा होगा और number of carbon अगर हमारा chain में ज्यादा है तो acidity character आपका कम होगा बट basic character आपका क्या होने वाला है 100% ज्यादा होने वाला है इस तरह से हम minus i effect का use करके acidity की value को क्या कर सकते हैं find out कर सकते हैं अब हम लोग देखते हैँ plus i effect होफुली आपको आपको माइनेस i effect में आपको कुछ याद हो नहीं हो माइनस i effect में कुछ पता हो नहीं लेकिन माइनस i effect में ये बात पता होना चाहिए माइनस i effect इस directly proportional to acidic character and universally proportional to basic character minus high effect is directly proportional to acidic character and universally proportional to number of carbon chain and अगर आप और देखेंगे तो कह सकते हो इस directly proportional to electro negativity अगर आपका यह सब बाते समझ में आ गया है तो आप कभी भी किसी भी entrance exam में acidity के order को acidity को find करने में कभी भी कोई भी गलती नहीं करेंगे फॉफुली यह बात समझ में आया है अब हम लोग देखते हैं छोटा साइक application plus i effect का यह आप note करते जाएं हम लोग देखेंगे दूसरा application plus i effect का तो plus i effect क्या है देख लीजिए हो कहा रहा है भाई जो carbon है अगर आप देखेंगे पूरा एक प्रियॉडिक टेबल अपने सीरीज में देखेंगे lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine अब अगर carbon से इधर वाले लोग जुड़े होंगे तो देख लेजिए carbon से इधर वाले लोगों की electronegativity ज्यादा होती है और carbon से इधर वाले लोगों की electronegativity क्या होती है कम होती है अब आपको पता है कि lithium आयनिक के साथ साथ cobalent bond बनाने की भी ability रखता है किसके साथ carbon के साथ तो अगर आपका lithium और carbon का bond बना हुआ कहीं भी ऐसा कोई compound मिलता है कि आपका ये lithium है ये आपका carbon है ये आपका lithium इससे attach है तो आप सबको पता है कि lithium की electronegativity carbon से काफी कम है तो carbon lithium की electron को अपनी तरफ क्या करेगा release करेगा लेगा बिड्रान करेगा carbon अपने electron को बिड्रा कार्बन करें टेक इलेक्ट्रॉन फ्रॉम लीथियम इलेक्ट्रॉन मूट तूवर्ड दा carbon इन दिस सिच्चुईशन आप सबको पता है अब इस electron मूट तूवर्ड दा carbon अब सबको पता है इस इस काल्ड प्लास आई इफेक्ट इसको हम लोग क्या कहते हैं प्लास आई इफेक्ट कहते हैं और अगर electron क्या होता है कि आपको पता है इलेक्ट्रॉन मूव यहां कहीं नाइट्रोजन लगा है इस तरह से तो आपको पता है कि इस नाइट्रोजन की इलेक्ट्रो निगेटिविटी कार्बन से बहुत जादा है ति नाइट्रोजन कार्बन की इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ क्या करेगा बिड्रॉ करेगा और ऐसे 再 effectو माइनस Dubai effect कहते हैं माइनस काथision कहते हैं अगर आप देखते हो कि इस कारबन ने इस इलक्टरोन को लिए तो इसके ऊपर कैसा चार जाएगा बताई इस पे प्लस जाएगा आएगा यह आए लिगे अप्लश कि यह सरा इस पे कैसा जाएगा आप इसके बेशिस पर पता लगने वाला है कहां बॉंड किस तरह से ब्रेक करेगा क्या सारी प्रोबिलिटी आगे बनके तयार होंगी यह बात आपको समझ मैं अब आपको यह बात पता लगए कि करेक्षै कि प्लस आयिफट होता क्या है अगर और हम लोग ओर डेखने की कोशिश करेंगे कैसे देखेंगे आपको इक्सप्लेइन करके इसको बताता हूं डेख लीजिए भाई आपके पास एक तरसरी कारवन है, आपके पास एक सेकंडरी है, आपके पास एक प्रामरी है, इस तरह आपके पास पहले क्या है? आपके पास है C, R, R, E, ऐसा कुछ, फिर आपके पास यहाँ है, यह है अच्छा लगा दो, यह है आपका एलकील गूरूप, यह है अपका… फिर आपका ये आपका एलकल ग्रूप ये हड्रोजन ये हड्रोजन ये हड्रोजन अब आपको देखना होगा क्या होता है इस कंडिशन में होता क्या है अगर आपको आपसे पूछा जाए इन सब में सबसे ज़्यादा प्लस आई इफेक्ट किस पे होगा सबसे ज़्यादा प्लस आई एफिक्ट उस पे होगा जो सबसे ज़्यादा इलक्टरॉन क्या करेगा आपका कार्बन को देगा उसको सबसे ज़्यादा प्लस आई एफिक्ट क्या होगा आपका महसूस करेगा तो अगर हम इस condition को देखते हैं, इस condition को देखते हैं, इस condition में सबसे ज़्यादा plus eye effect होगा क्योंकि सबसे ज़्यादा alkyl group है, जितना ज़्यादा alkyl group होगा उतना ज़्यादा plus eye effect, produce करेगा वो molecule, इस central carbon से जितना ज़्यादा alkyl group लगे रहेंगे, उस carbon पे उतना ज़्यादा plus अधाय मूलक 9cell group moore n95 and maura क्या होने वाला है plus अगर आप धहां और хочेंगे 123 कार्बन से मैक्सिमम इसको अगर आप देखेंगे क्या होगा इसको अगर आप देखेंगे कि क्या होगा अपका इसके भी कम होगा और अगर आपके पास कोई एक molecule इस तरह से हमने CH4 लग दिया है तो आप देखेंगे CH4 का plus i effect क्या होने वाला है इस CH4 का plus i effect सबसे कम होने वाला है तो अगर आप ध्यान से समझेंगे जितना ज्यादा आपका क्या होने वाला है जितना ज्यादा आपका alkyl group attach होगा उतना ज्यादा आपका plus i effect की value क्या होती जाएगी बढ़ती जाएगी तो अगर alkyl group बढ़ेगा प्लस I effect के value बढ़ेगी तो प्लस I effect is directly proportional to basic character यह आपको बात पता होना चाहिए कि प्लस I effect यह आपको बढ़ियां से application प्लस I effect is directly proportional to basic basic character and inversely proportional to acidic character तो यह अगर आपको arrange करना हो अगर आपको पता लगाना हो कि सबसे ज्यादा basic कौन है आप जहां जितना ज्यादा प्लस आइफेक्ट होगा वहां उतना ज्यादा आपका क्या होने वाला है basic nature होने वाला है तो दिस इस दा अप्लिकेशन आप minus i effect and plus i effect पूरा पूरा बात आपके दिमाग में पता होना चाहिए minus i effect is directly proportional to acid character and inversely proportional to basic character and plus i effect is directly proportional to basic character and inversely proportional to acidic character and this is the very important information this is very important application जिससे आपके entrance exam में कभी भी कोई भी question minus i plus i की regard में गलत होई नहीं सकता है आप इसको note कर लो